हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। फ्रेंड्स, ये देखिए आज हम बनाएँगे अपने लड्डू गोपाल जी के लिए शोल। ये देखिए यहाँ पर हमने फंदे डाल लिए। फंदे टाइट नहीं होने चाहिए बिल्कुल भी। ये देखिए कितने लूज फंदे हैं। तो यहाँ पर हमने टोटल थर्टी एट फंदे डाले हैं इसमें, अड़तीस फंदे। और ये शोल हम अपने दो और तीन नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाएँगे। दस नंबर की हमने यहाँ पर सिलाई ली है। तो सबसे पहले हम इसका बॉर्डर तैयार कर लेते हैं। टू कलर से इसको हम बनाएँगे। तो ये बॉर्डर तैयार करते हैं सबसे पहले इसकी उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बनाकर। इसकी हमें चार सिलाइयाँ बनानी है दोनों साइड से उल्टी उल्टी, सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी, इस तरह से। तो ये चार सिलाइयाँ बना लेते हैं, फिर आपको दिखाएँगे कि इसमें आगे हमें करना क्या है। ये देखिए इसमें हमने चार सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली है बॉर्डर की। और देखिए हमने थोड़ा लूज फंदे डाले थे तो ये बिल्कुल खिंचा खिंचा नीचे से नहीं है। अब यहाँ पर हम इसमें लगाएँगे, ये देखिए ये सी ग्रीन कलर। यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन डालेंगे। देखिए ये धागा ले लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे हम देखिए इस कलर से बुन लेंगे, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर तीन फंदे बुन लेंगे, एक दो तीन, ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, एक दो तीन फंदे बुन लिए और ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर तीन फंदे बुन लेंगे। चौथा फंदा हमें ऐसे उतारना है, इसको हमें नहीं बुनना है इस तरह से। ये इसकी डिज़ाइन की फर्स्ट रो है। तो इस तरह से हमें ये कंप्लीट करनी है। तीन फंदे उतार लेने हैं और एक फंदा हमें, सॉरी तीन फंदे बुन लेने हैं, एक फंदा उतार लेना है। जो चौथा फंदा है इसको हम इस तरह से उतार लेंगे और तीन फंदे बुन लेंगे। ये देखिए लास्ट में दो फंदे बच गए, दोनों को बुन लेंगे। तो ये डिजाइन की हमने सीधी साइड से फर्स्ट रो कंप्लीट कर ली। अब उल्टी साइड से इसकी सेकंड रो बनाएँगे। ये फंदा ऐसे उतार लेंगे। सेकंड रो में जो फंदा बुना है उसको बुन लेंगे, जो फंदा हमने उतारा है उसको उतार लेंगे। इसको उतारा था तो यहाँ भी उतार लेंगे। ये तीन फंदे बुन लेंगे, एक फंदा उतार लेंगे, फिर तीन फंदे बुन लेंगे, ये फंदा उतार लेंगे।
तो देखिए इस तरह से हमने इसकी दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट कर ली है बॉर्डर के बाद। बॉर्डर हमने चार सिलाइयों का बनाया और बॉर्डर के बाद हमने इसमें ये डिज़ाइन डाला। दोनों कलर से इसमें दो दो सिलाइयाँ बनेगी। तो ये सेकंड रो देखिए इस तरह से कंप्लीट हमने कर ली है। अब यहाँ पर हम ये ऑरेंज कलर लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा इसमें हमें चेंज करना है। ये फंदा तो सीधा ही बनेगा, ये फंदा बुना जाएगा, ये उल्टा, ये सीधा, ये उल्टा। जो ये तीन फंदे हैं, ये देखिए तीनों, इनमें से सेंटर वाला फंदा हमें सीधा बुनना है और साइड वाले फंदे हमें दोनों उल्टे बुनने हैं। तो ये देखिए कैसे धागा अपनी साइड लेकर आएँगे, फर्स्ट फंदा उल्टा, धागा पीछे, सेकंड फंदा सीधा। ये देखिए सेंटर वाला फंदा सीधा होगा, फिर धागा अपनी साइड, ये फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये फंदा सीधा होना चाहिए तो इसको हम सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए तीन फंदे हैं हमारे पास, तीन में से हम पहला तो बुनेंगे उल्टा, सेकंड वाला सीधा, थर्ड वाला उल्टा, और देखिए ये वाला फंदा आ जाएगा सीधा। ये डिजाइन की यहाँ पर थर्ड रो है, ये देखिए। फिर धागा अपनी साइड, सीधी साइड पर है हम, एक फंदा उल्टा, दूसरा सीधा, तीसरा फंदा उल्टा, और ये ऑरेंज वाला फंदा भी बुना जाएगा, ये फंदा होगा सीधा। ये देखिए बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है ये, आप इसे बच्चों के स्वेटर वगैरह में भी डाल सकते हो। तो ये थर्ड रो हम सीधी साइड से इसी तरह से इसकी कंप्लीट कर लेते हैं। ये फंदा भी हमें इसमें बुनना होगा जो हमने उतारा था। ये देखिए थर्ड रो हमने इसकी इस तरह से बनाते हुए कंप्लीट कर ली है। लास्ट वाला फंदा सीधा। ये देखिए अब उल्टी साइड पर आ जाएँगे और उल्टी साइड से इसकी फोर्थ रो बना लेंगे। ये फंदा उतार लेंगे।
और पूरी सिलाई उल्टी बनाएँगे। इसमें यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं चेंज करना है। ये डिज़ाइन की फोर्थ रो है उल्टी साइड से, तो इसको हम उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं पूरी सिलाई को। ये देखिए चार सिलाइयाँ इसकी हमने कंप्लीट कर ली है और ये डिज़ाइन हमारा देखिए बहुत ही प्यारा सा दिखाई भी दे गया। अब यहाँ पर ये वाला कलर लेंगे हम और डिज़ाइन को थोड़ा सा चेंज करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हम तीन फंदे जो उतारेंगे तो ये फंदा सेंटर वाला होगा तीन फंदों में, ये वाला फंदा भी आएगा। ये देखिए जो हमने उतारा था पहले, तो इसको हम सेंटर में लेंगे, एक फंदा यहाँ से, एक फंदा यहाँ से, तो ये तीन फंदे हम उतार लेंगे, सॉरी ये तीन फंदे बुन लेंगे, ये उतार लेंगे। तो हमें पहला फंदा बुन लेना होगा। एक फंदा बुन लिया, सेकंड वाला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे इस तरह से। अब देखिए ये तीन फंदे हैं, तीनों को हमें बुनना है। ये फंदा सेंटर में है तो ये तीन फंदे बुन लेंगे, एक दो तीन। सीधी साइड से ये इसकी फिफ्थ रो है। ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर तीन फंदे बुन लेंगे, फिर ये फंदा ऐसे उतार लेंगे और तीन फंदे बुन लेंगे। ये देखिए जो तीन फंदे हमने पहले बुने थे तो इनमें से सेंटर वाला फंदा हमें ऐसे उतार लेना है। ये तीन फंदे बुन लिए, एक फंदा उतार लिया। तो ये डिज़ाइन की हम यहाँ पर फिफ्थ रो बनाएंगे इस तरह से। आप बच्चों के स्वेटर पर इसको डाल सकते हो, जर्सी पर डाल सकते हो, कोट वगैरह पर इसको डाल सकते हो। बहुत ही जल्दी बनने वाला डिज़ाइन है और बहुत ही आसान भी है। ये देखिए फंदा ऐसे उतार लेंगे, तीन फंदे बुन लेंगे, लास्ट वाला फंदा में ऐसे उतारना है। तो ये देखिए फिफ्थ रो कंप्लीट कर ली। अब उल्टी साइड से इसकी सिक्स्थ रो बना लेते हैं। ये फंदा ऐसे उतारना है, जो फंदा बुना है उसको बुन लेंगे और जो उतारा है उसको उतार लेंगे। ये फंदा ऐसे उतार लिया, फंदे बुन लेंगे। तो ये पूरी सिलाई हम ऐसे ही बना लेते हैं। अब देखिए फिर से सीधी साइड पर आ गए और सीधी साइड से इसमें ऑरेंज कलर लगा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे पास ये तीन फंदे हैं। ये फंदा उल्टा बुना जाएगा, इसके साइड वाला, और ये फंदा भी उल्टा। तो ये देखिए हमें इनको इस तरह से बनाना है। पहला फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। ये फंदा सीधा होना चाहिए, देखिए उतारा हुआ, तो इसको हम सीधा बुनेंगे। एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए तीन फंदे आ गए। तीन में से पहला फंदा उल्टा, दूसरा फंदा सीधा, देखिए फिर ये फंदा उल्टा और ये फंदा सीधा। तो डिज़ाइन हमें ऐसे ही आगे बनाते जाना है। इसको थोड़ा सा हम बना लेते हैं, फिर दिखाएँगे इसकी लेंथ। डिज़ाइन हमें बार बार यही रिपीट करते जाना है। ये देखिए, ये फंदा सीधा, ये उल्टा, ये सीधा, ये उल्टा, ये सीधा। ये देखिए डिज़ाइन कुछ इस तरह से ही दिखाई देगा। तो इसको थोड़ा सा बना लेते हैं। उल्टी सिलाई हम ऑरेंज कलर से उल्टी बनाएँगे, फिर आपको हम दिखाते हैं। ये देखिए इसको हमने इतना बनाकर कंप्लीट कर लिया है। एक, दो, तीन, चार, चार डिजाइन इसमें हमने डाले हैं। और अगर इसको मेजर करके बताएँ तो ये देखिए पूरे पौने दो इंच ये तैयार है अभी यहाँ तक। अब इसका हम बॉर्डर बनाएँगे। बॉर्डर हम ऑरेंज कलर से ही बनाएँगे। देखिए इस तरह से इसको हम उल्टा उल्टा बनाएँगे दोनों साइड से। जैसे हमने देखिए नीचे ये बॉर्डर बनाया है, ठीक उसी तरह से हम यहाँ पर भी बॉर्डर बनाएँगे। और इसमें हम दोनों साइड से चार सिलाइयाँ बनाएँगे उल्टी उल्टी, जो सीधी साइड से भी उल्टी होंगी और उल्टी साइड से भी उल्टी। तो ये चार सिलाइयाँ बनाते हैं, फिर आपको दिखाएँगे। देखिए इस तरह से दो लाइनें आ जाएँगी सीधी साइड पर। तो इसको बना लेने के बाद फिर दिखाते हैं। ये देखिए इसकी हमने चार सिलाइयाँ बनाकर कंप्लीट कर ली है। ये इसका नीचे वाला पार्ट है, ये बॉर्डर जो आएगा नीचे की साइड आएगा। अब इसमें हम यहाँ पर फ्रिल बनाते हैं। देखिए हमें कैसे बनानी है। ये एक फंदा जो है इसको हम एक बार बुनेंगे, फिर वापस लेंगे, एक बार और बुनेंगे। तो ये फर्स्ट फंदा हमने इसका दो बार बुन लिया। अब देखिए यहाँ से ये दूसरा फंदा बुन लेंगे। हर बार हमें सीधी साइड से एक फंदा बढ़ाना है, मतलब यहाँ से लेना है। तो अब उल्टी साइड पर आ गए। ये फंदा तो ऐसे उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, लास्ट वाला फंदा हम सीधा ही बनाएँगे हर बार। इस फंदे को सीधा बुन लेंगे। दो फंदे हो गए। अब देखिए यहाँ पर ये तीसरा फंदा बुनेंगे। एक, एक तो हमने उतार लिया, दो, और ये तीसरा फंदा बुन लेंगे। तो ये तीन फंदे हो गए। ये से हम वापस हो जाएँगे। फर्स्ट फंदा ऐसे उतारेंगे, दूसरा फंदा उल्टा बुनेंगे और तीसरा फंदा हम यहाँ पर सीधा बुनेंगे। तो ये तीन फंदे हो गए।
अब देखिए फिर सीधी साइड पर आ गए, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, दो फंदे ये उल्टे बनाएँगे और तीसरा फंदा बढ़ा लेंगे, इसको भी हम उल्टा बनाएँगे। देखिए तीसरा हम यहाँ से ले लेंगे। तो टोटल हमारे पास ये चार फंदे हो गए। फिर धागा इधर करेंगे, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट वाला फंदा सीधा। ये देखिए अब ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर से एक फंदा तो उतार लिया, एक दो तीन चार, चार फंदे उल्टे बुन लिए। पहला फंदा उतार लिया, चार फंदे उल्टे बुन लिए, यहीं से वापस होंगे, एक फंदा ऐसे उतारेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे बीच वाले हमने बुन लिए उल्टे, लास्ट वाला फंदा सीधा। ये देखिए टोटल हमारे पास पांच फंदे हैं। अब इन पांच फंदों को हम घटा देंगे। दो का एक किया, फिर फंदा वापस लेंगे, फिर दो का एक फंदा वापस, दो का एक फंदा वापस, फिर दो का एक। तो ये चार फंदे घट गए, ये पांचवा फंदा हम इस फंदे के साथ घटा देंगे। तो देखिए पांच फंदों की यहाँ पर ये फ्रिल बन गई है। अब दूसरी फ्रिल बनाएंगे, इसी फंदे को हम दो बार बुन लेंगे, एक बार, फिर फंदा दूसरी बार बुनेंगे। अब यहाँ से एक फंदा ये ले लेंगे, फिर उल्टी साइड आएंगे, फंदा ऐसे उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, लास्ट वाला फंदा सीधा। फिर से सीधी साइड पर आएंगे, ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, एक दो, दो फंदे बुन लिए, एक फंदा उतारा, दो बुन लिए, यहीं से देखिए उल्टी साइड पर आएंगे, ये फंदा ऐसे उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, लास्ट वाला फंदा सीधा। ये देखिए तीन फंदे हो गए। अब फिर से सीधी साइड पर आएंगे, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, पहला फंदा उतार लिया, तीन फंदे उल्टे। अब देखिए यहीं से हम उल्टी साइड पर आए गए, ये फंदा ऐसे उतारेंगे, दो फंदे उल्टे और लास्ट वाला फंदा सीधा। तो ये चार फंदे हो गए। अभी एक फंदा हमें और लेना है, ये फंदा ऐसे उतारेंगे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे, सॉरी उल्टे बुन लिए। अब यहीं से हम उल्टी साइड पर आएंगे, ये फंदा ऐसे उतारेंगे, एक दो तीन, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा उतारा था, तीन फंदे उल्टे बुने, लास्ट वाला फंदा सीधा। अब ये देखिए पांच फंदे हो गए, हम पांच को घटा देंगे। सबसे पहले दो का एक करेंगे, एक फंदा कम हो गया, दो तीन, चार और ये फंदा इसके साथ घटा देंगे पाँच। ये देखिए पाँच फंदों की हमने यहाँ पर ये दो फ्रिल बनाकर तैयार कर ली है। अब इसी तरह से हम ये पूरी बना लेते हैं, फिर आपको दिखाएँगे। ये देखिए फ्रिल हमने इसकी यहाँ पर ये देखिए नीचे वाली तैयार कर ली है और एक साइड से हमने फंदे उठाकर ये किनारे भी इसकी बना ली है। अब दूसरी साइड से फंदे उठाएँगे और देखिए यहाँ से हम फंदे उसमें उठाएँगे सीधी साइड से, अंदर की साइड को उठानी है, बिल्कुल किनारे वाले फंदे से हम फंदा उठाएँगे। इस तरह से यहाँ पर फंदे उठाएँगे और फोर्टीन फंदे हमने दूसरी साइड पर उठाए हैं, चौदह चौदह फंदे यहाँ से भी उठाएँगे। सेम फंदे उठाने हैं दोनों साइड से। और इसके फंदे उठाकर देखिए हम तीन सिलाइयाँ तीन सिलाइयाँ बनाने के बाद चौथी सिलाई में सीधी साइड से उल्टा बनाते हुए देखिए इनको हम बंद कर देंगे। तो ये हम इस साइड के भी किनारी बना लेते हैं। यहाँ पर इसकी हम कैप बना देंगे। कैप बनाने के लिए हमने फंदे डाल लिए हैं। टोटल हमने इसमें बारह फंदे डाले हैं देखिए, और फंदे हमें लूज ही डालने हैं। ये देखिए बारह फंदे डालने के बाद इसकी फर्स्ट रो बना लेते हैं। इसको हम उल्टा बनाएँगे। ये इसकी सीधी साइड होगी, इसको उल्टा बना लेते हैं। फर्स्ट रो है, बारह फंदे हैं, दस नंबर की ही यहाँ पर हमने सिलाई ली है। ये देखिए इस तरह से फर्स्ट रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से इसकी सेकंड रो बनाएँगे और इसको हम उल्टी साइड से सीधा बनाएँगे। ये इसकी उल्टी साइड होगी और यहाँ से इसको हम सीधा बना लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर इसकी हम इस तरह से दो सिलाइयाँ कंप्लीट कर लेते हैं। इसका बॉर्डर है जो फेस पर आएगा। धागा अपनी साइड लाकर इस फंदे को हम ऐसे उतार लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ से इसमें कलर चेंज करना है, इसलिए हमने इस फंदे को बिना बुने उतार लिया है। अब देखिए यहाँ पर हम ये कलर लगाएँगे, इस कलर से इसको बुनेंगे और ये इसकी थर्ड रो है तो इसको हम सीधा बुनेंगे सीधी साइड से। बॉर्डर तो इसका हमने कंप्लीट कर लिया है। देखिए इस धागे को ऐसे दबा लेंगे, इसके साथ हम इस तरह से। ये देखिए सीधी साइड से इसको हम सीधा बनाते हैं और उल्टी साइड से बनाएँगे इसको उल्टा। तो ऐसे बनाना है इसको हमें। ये फंदा ऐसे उतार लेंगे।
ये देखिए यहाँ पर हम इसकी चार सिलाइयाँ कंप्लीट कर चुके हैं, दो बॉर्डर की और दो हमने कलर चेंज होने के बाद बनाई। ये देखिए इसको हम थोड़ा सा बना लेते फिर दिखाएँगे। ये देखिए हमने यहाँ पर ये ग्रीन कलर से इसकी आठ सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली है, दो हमने ये बनाई, आठ ये बनाई, टोटल यहाँ पर इसकी दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब देखिए यहाँ पर हम फंदों को हाफ हाफ कर लेंगे, तीन चार पाँच छः, छः फंदे उतार लिए, छः फंदे देखिए हमने इस साइड छोड़ लिए। यहाँ से इसको हम फोल्ड करेंगे इस तरह से, जो इसका उल्टा वाला पार्ट है इसको हम लेंगे अंदर की साइड और सीधा हम रखेंगे बाहर की साइड। तो ये देखिए कैसे इसको बनाना है, इसको इस, इस सिलाई में उतार लेंगे। देखिए यहाँ से एक फंदा, फिर इस सिलाई से एक फंदा, इस सिलाई से, फिर इस सिलाई से, दोनों सिलाई से हमें एक एक फंदा उतार लेना है। इनको हम बंद कर देंगे सारे फंदों को। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर दो का एक करेंगे, फिर ये फंदा वापस लेंगे। अब यहाँ तीन तीन फंदे हम एक साथ लेंगे, तीन फंदों का एक किया, फंदा वापस, फिर तीन फंदों का एक किया, फंदा वापस। देखिए फिर तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, ये फंदा वापस लेंगे, फिर तीन का एक बनाएंगे। इस तरह से हम ये सारे फंदे इसके बंद कर देंगे। देखिए इस फंदे को थोड़ा सा लूज रख के हम इसको देखिए यहाँ पर धागे को कट कर देंगे। कभी भी धागा पास से कट नहीं करना है, नहीं तो खुलने का डर रहता है। अब देखिए इस धागे को हम यहीं पर सेट कर देंगे। कोई क्रोशिया लेंगे या सिलाई की हेल्प से या सुई की, इस तरह से इसको ये देखिए यहाँ पर सेट कर देंगे हम। एक दो बार नोट लगाएंगे अच्छे से और टाइट खींचकर ये धागा इसका एक्स्ट्रा कट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये कैप इसकी तैयार है। अब इसको हम सील देंगे। ये देखिए अब इसको हम सील लेंगे। सबसे पहले देखिए क्या करना है, जो सीधा है इसको हम बाहर की साइड रखेंगे, इसको फोल्ड कर लेंगे। और देखिए इस तरह से इसको हमने फोल्ड कर लिया है। यहाँ जो सेंटर पॉइंट है यहाँ से इसमें हम देखिए धागा निकाल लेंगे। ये धागा हमने ले लिया है सुई में और इस धागे को अच्छे से लॉक कर देंगे इस तरह। और अब देखिए इसको हम देखिए जो कैप है यहाँ से इस तरह से लेंगे और जो सेंटर पॉइंट है इसका भी जहाँ पर देखिए इसको हमने सिला था यहाँ से इसको इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। ये देखिए ये भी उल्टा है और कैप भी उल्टी है। तो अब दोनों को हम सील देते हैं इस तरह से मिलाते हुए। देखिए इस तरह से इसको सीलने के बाद फिर आपको हम दिखाएंगे कि देखिए यहाँ से हम धागा इसका कट नहीं करेंगे।
ये देखिए यहाँ से यहीं से हम वापस हो जाएँगे, धागा कट नहीं करेंगे। अब इसको यहाँ से सील लेंगे। तो देखिए सीलने के बाद फिर दिखाते हैं। देखिए कैप हमने इसमें लगा दी है। आप इसको देखिए यहाँ पर चिट बटन भी लगा सकते हैं इस तरह सेट करने के लिए, और ये वैसे भी सेट हो जाएगी, पहनाने के बाद अच्छे से सेट हो जाएगी। ये देखिए इसकी बैक साइड है, इसकी लेंथ दिखाती हैं आपको। ये देखिए अगर इस तरह से देखें तो ये फ्रिल तक ढाई इंच है, जहाँ तक हमने इसकी फ्रिल बनाई है ये ढाई इंच है। और अगर ऐसे देखें तो ये सात इंच है। ये देखिए सात इंच ये ऐसे है। तो देखिए हमने इस तरह से शॉल बनाई है, आप भी बनाएं और लड्डू गोपाल जी को पहनाएं। देखिए बहुत ही अच्छी फिटिंग आती है इस तरह से बनाएं और ये सेट हो जाती है। ड्रेस के ऊपर पहनाएं आप, ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है तो अच्छे से सेट भी हो जाती है। देखिए इस तरह से फैल जाएगी। देखिए ये इसकी बैक साइड है, तो ऐसे ही आएगी पहनने के बाद। तो फ्रेंड्स आप लोग बनाएं और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि ड्रेस आपको कैसी लगी। ये देखिए जो इसमें डिज़ाइन है थोड़ा सा स्ट्रेचेबल है इस तरह से। यहाँ पर जब हम पहनाएंगे तो चिट बटन से ऐसे ही सेट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में। राधे राधे।